सुकदेव जी महाराजे राजा परिक्षित ने भादर्वा सुकल नौमना दिवसे परिक्षिते श्रवणान तेच कलव वर्ष सतद्वये सुधे सुचव नवम्याम्च धेनुजो कथयत कथा राजा परिक्षिते जे कथा सामड़ी औने एक कड़्यूग ना बसो वरस वित्या भगवान दरादाम जोड़ी ने गया त्यारे तीस वरस पची अंदा जे सुकदेव जी महाराजे कथा करी अने सुकदेव जी महाराजे कथा करया पची राजा परिक्षिते जी कथा सामड़ी एना बर्सो वरस वित्या केकला बर्सो वरस अने बर्सो वरस वित्या एना पची असाट मासनी सुकल पक्षनी नवमेती थिये भोकर्न महाराजे आ कथा पोताना ग्राम जनोने दुंदू का प्रिना कल्यान माते कथा संब्डादु आट लोग यह पतु अने पची तस्मा दपी कलोव प्राप्ते त्रिउंशत्वर्ष गते सती उचूरुर्जे सिते पक्षे नवम्यां ब्रह्मन सुत इत्ये तत्ते समाख्यातं यत प्रुष्टो हं त्वया प्रिनाग कलावभाग वती वारता भवरोग विनासरी अने पची कहे छे कड्युगना त्रीश्वरस्विति गया कितला कडियुग ना त्री स्वर स्वित्या अने कार्तक माक्ष ना सुक लपक्ष नी नवमें तिथिये सनकादीक रूश्यों एक कथा सरू करी भती आत्रने कथा ना मुरूत आपनने मड़्या एक सुक देवजी महराजे राजा परिक्षित ने समड़ावी एक गोकर्ण महराजे पोता ना भाई ना दुन्दुकारी ना आत्मकलिया ना रथे जे ग्राम जननों ने कथा समड़ावी ते अने सनकादीक रूश्यों जे सुत महर्शी अने सनकादीक रूश्यों जे आदिविया सत्रा आरम भी होतु ते आत्रणे मुरू तो यहां लखे लाजे सोधो तो बधू मड़े भागवत महाप्रणमा युँ कजू वस्तू छेदने के जिन्न होए असारे संसारे विशय विशयां कुल दिया आ संसार असार छे अने असार संसार नी अंदर विशयो थी युक्त जीवन छे विशयुक्त जीवन ने उत्तम जीवन बनावा माटे केवल ने केवल भगवार नी भक्ति खुब जरूरी जे अने जे धुन्दू कारी नो आख्यान की दू ए आख्यान ना अंतिम श्लूक नी अंदर संकादिक रुस्यो कहे जे आख्यानमे तत्परमं पवित्रं सुरुतं सुरुकुद्वै विदहे ददौ दधं स्राध्ये प्रयुक्तम पित्रुत्रुक्तिमा हवे मित्यम सुपाठा दपुनरु भवम्च जे पना धुन्दू कारी नो चरीत्र स्रद्धा पुर्वक सामडे छे एना पित्रुनी परमगती थाए छे अने जे स्रद्धा थी सामडे छे यहनु द पुनर भभंच यहनु पुनर जन्म थतो बोलो कृष्ण कणिया तमटाइ हमडी न सांति थी तो आगण जन्म नहीं ले ते आनल कषन कणिया लाल कि अजी आपने आओँ पुड़ से तो बोलो कृष्ण कणिया लाल कि आओँ